हेलो, स्वागत है आपका AK classes jaipur चैनल पर। मेरा नाम है अजय कुमार। आज के इस वीडियो में हम मानव शरीर से जुड़े 200 महत्वपूर्ण प्रश्न कवर करेंगे, जो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। ये सारे क्वेश्चन पहले भी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वह एसएससी हो, यूपीएससी हो, रेलवे हो, बैंक, आर्मी या पुलिस हो, सभी के लिए यह वीडियो अति महत्वपूर्ण है। इसलिए वीडियो को ध्यान से और लास्ट तक देखते रहिएगा। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक वयस्क मानव शरीर में हड्डियां कितनी होती हैं? तो 206 होती हैं। नेक्स्ट है, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? तो 8 अस्थियां होती हैं मनुष्य की खोपड़ी में। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो 12 जोड़ी होते हैं पसलियों के। नेक्स्ट है, शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि है होती है? आंसर हो जाएगा जबड़े की शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस भाग में सबसे छोटी हड्डी होती है? तो कान में सबसे छोटी हड्डी पाई जाती है। मानव शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो जांघ की हड्डी मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है। नेक्स्ट है, टिबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? आंसर होगा टांग में टिबिया नामक हड्डी पाई जाती है। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो जांघ की हड्डी सबसे लंबी होती है। निम्नलिखित में से कौन सी हड्डी मानव कान का भाग नहीं है? तो उर्वस्थि मानव कान का भाग नहीं है। स्तूनक, रकाब और ककुंद ये मानव कान के भाग हैं। नेक्स्ट है, मानव मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? आंसर हो जाएगा 20 दांत दो बार विकसित होते हैं। नेक्स्ट है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो छोटी आंत में मानव शरीर का पाचन का अधिकांश भाग संपन्न होता है। मानव शरीर में उस एंजाइम का नाम बताएं जो कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने में मदद करता है। तो एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने में मदद करता है। नेक्स्ट है, दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है। तो रेनिन दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन क्षेत्र में भोजन के साथ मिलने वाला पहला एंजाइम निम्नलिखित में से कौन सा है? तो एमाइलेज पाचन क्षेत्र में भोजन के साथ मिलने वाला पहला एंजाइम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो टोइलिन लार में एंजाइम पाया जाता है।
पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नांकित में से किसकी खास आवश्यकता होती है? तो एंजाइम की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है, लार किसके पाचन में सहायक होती है? तो स्टार्च के पाचन में सहायक होती है। मनुष्य की मुख गुहा में निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रारंभ होता है? तो कार्बोहाइड्रेट का पाचन मनुष्य की मुख गुहा में प्रारंभ होता है। प्रोटीन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है? तो उदर से प्रोटीन का पाचन प्रारंभ होता है। निम्नलिखित में से कौन सी आहार नलिका है? तो ग्रोस नली एक आहार नलिका है। नेक्स्ट है, पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाते हैं? तो एमिनो अम्लों में बदल जाते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? तो यकृत वह अंग है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है। नेक्स्ट है, पित्त निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है? तो यकृत के द्वारा पित्त पैदा किया जाता है। पित्त जमा होता है तो पित्त पित्ताशय में जमा होता है। पित्त का प्रमुख कार्य क्या है? तो वसा का पायसीकरण या इमल्सीकरण करना पित्त का कार्य है। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस अंग को शरीर की शरीर का रासायनिक कारखाना कहा जा सकता है? तो यकृत को शरीर का कारखाना, रासायनिक कारखाना कहा जाता है। पेसमेकर का संबंध किससे है? तो पेसमेकर का संबंध हृदय से है। पेसमेकर का कार्य क्या है? तो पेसमेकर का कार्य है दिल की धड़कन प्रारंभ करना। नेक्स्ट है, गति प्रेरक किससे संबंधित है? तो हृदय से संबंधित है गति प्रेरक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन की भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्तदाब या ब्लड प्रेशर कहते हैं? तो धमनी की भित्तियों पर डाला गया दबाव रक्तदाब कहलाता है। सोते समय रक्तदाब में क्या परिवर्तन होता है? तो सोते समय रक्तदाब घटे जाता है, घटता है। रक्तचाप को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो स्पेग्नोमीटर का उपयोग किया जाता है रक्तचाप को मापने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लब डब की ध्वनि किसकी क्रिया के कारण उत्पन्न होती है? तो हृदय की क्रिया के कारण लब डब की ध्वनि उत्पन्न होती है।
सिस्टोलिक और डायस्टोलिक शब्द का उपयोग किसके संदर्भ में किया जाता है? तो रक्तचाप के को मापना सिस्टोलिक और डायस्टोलिक शब्द का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव हृदय में कितने कोष्टक होते हैं? तो मानव हृदय में चार कोष्टक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाड़ी दर कहाँ से मापा जाता है? तो धमनी से मापा जाता है नाड़ी दर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक किशोर मनुष्य में सामान्य रक्तदाब कितना होता है? तो 120 से 80 एम एम एच जी एक किशोर मनुष्य में सामान्य रक्तदाब होता है। मानव रुधिर का पीएच कितना होता है? सो सात पॉइंट चार मानव रुधिर का पीएच होता है। मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य या ब्लड बैंक का कार्य कौन करता है? तो तिलिया या पिलिया, तिल्ली या पिलिया मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य करता है। मानव रक्त प्लाज्मा में प्राय पानी की प्रतिशत मात्रा कितनी भिन्नता होती है? तो इक्यानवे से बानवे परसेंट होती है। रक्त में पाई जाने वाली धातु है तो लोहा रक्त में पाई जाने वाली धातु है। शरीर का कौन सा अंग रक्त उत्पादन करता है? तो अस्थि मज्जा रक्त का उत्पादन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो शरीर में सारा रक्त किडनी के माध्यम से शुद्ध होता है, यह कथन सही है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो डायलिसिस कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? तो हीमोग्लोबिन के कारण रक्त का लाल रंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन में होता है तो हीमोग्लोबिन में लोहा होता है। शरीर में हीमोग्लोबिन का, का कार्य है तो ऑक्सीजन का परिवहन करना शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? तो आरबीसी का महत्वपूर्ण घटक होता है। कौन सी रक्त वाहिकाएं साफ रक्त फेफड़ों से हृदय में ले जाती हैं? आंसर हो जाएगा फुसफुस सिरा। फुसफुस सिरा साफ रक्त को फेफड़ों से हृदय में ले जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? तो लोहित कोशिकाओं की सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है। नेक्स्ट है, किसकी मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है? तो हेपेरिन के मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है। हमारे शरीर की कौन सी कोशिकाएं मानव शरीर के सैनिक के रूप में प्रसिद्ध हैं? तो श्वेत रक्त कोशिकाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर के प्लाज्मा में निम्नलिखित में से किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? तो लिम्फोसाइट के द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है। नेक्स्ट है, लाल रक्त कणिकाएं किस नाम से जानी जाती हैं? तो एरिथ्रोसाइट के नाम से जानी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण के लिए शरीर का कौन सा अंग जिम्मेदार होता है? तो अस्थि मज्जा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? तो पीलिया को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। मनुष्य की लाल रक्त कोशिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो 120 दिन होता है। मानव शरीर में लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ होता है? तो अस्थि मज्जा में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कणिकाओं का उत्पादन निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है? तो अस्थि मज्जा के द्वारा लाल रक्त कणिकाओं का उत्पादन होता है। उच्च उन्नतांश पर मानव शरीर में आरबीसी की संख्या तो क्या हो जाएगा? आरबीसी की संख्या बढ़ेगी उच्च उन्नतांश पर। नेक्स्ट है, सफेद रक्त कण का मुख्य कार्य या डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या है? तो रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य है। मनुष्य के रक्त में श्वेत रक्त रुधिराणुओं की कौन सी किस्में अधिक होती है? तो न्यूट्रोफिल्स। मनुष्य के रक्त में श्वेत रक्त रुधिराणुओं की न्यूट्रोफिल्स किस्म अधिक होती है। जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रतिक्रिया कौन प्रारंभ करता है? तो डब्ल्यूबीसी प्रक्रिया प्रारंभ करती है। एंटीजन या प्रतिविजन एक ऐसा पदार्थ है जो प्रतिरक्षी के निर्माण को बढ़ावा देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ब्लड ग्रुप सर्वव्यापक ग्राह्यता रखता है, सभी से ग्रहण कर सकता है? तो ए बी ब्लड ग्रुप सभी से रक्त ग्रहण कर सकता है। ए बी रक्त वर्ग वाले व्यक्ति को सार्वत्रिक आदाता कहा जाता है क्योंकि उसमें रक्त में प्रतिपिंड का अभाव होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस रक्त समूह को सार्वभौमिक दाता के रूप में जाना जाता है? तो ओ रक्त समूह को सार्वभौमिक दाता के रूप में जाना जाता है। रक्त समूह ओ वाला व्यक्ति किस रक्त समूह के व्यक्तियों से रक्त ले सकता है? तो आंसर हो जाएगा केवल ओ रक्त समूह वाले से ले सकता है।
निम्नलिखित में से कौन सा मस्तिष्क का भाग नहीं है? तो पिन्ना मस्तिष्क का भाग नहीं है। मेडुला, थैलेमस और पॉन्स ये सभी मस्तिष्क के भाग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मस्तिष्क का कौन सा भाग मानव शरीर के आसन और संतुलन को बनाए रखता है? तो सेरेबेलम मनुष्य के मानव शरीर के आसन और संतुलन को बनाए रखता है। नेक्स्ट है, मस्तिष्क के किस भाग में भूख लगने व भोजन में से तृप्ति की अनुभूति कराने के केंद्र स्थित होते हैं? तो हाइपोथैलेमस में होते हैं। नेक्स्ट है, मानव शरीर में बुद्धि का केंद्र होता है। तो सेरेब्रम मानव शरीर में बुद्धि का केंद्र होता है। सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो मस्तिष्क के से संबंधित है सेरेब्रम। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। तो प्रमस्तिष्क मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। मानव शरीर की किन कोशिकाओं से में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? तो मस्तिष्क कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है। नेक्स्ट है, तंत्रिका तंत्र की लघुत्तम संरचनात्मक तथा शरीर क्रियात्मक इकाई है। तो न्यूरॉन तंत्रिका तंत्र की लघुत्तम संरचनात्मक तथा शरीर की क्रियात्मक इकाई है। नेक्स्ट है, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है। तो तंत्रिका कोशिका मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है। मनुष्य में मेरुदंड में से कितने जोड़ी तंत्रिका निकलती है? तो इकतीस जोड़ी मनुष्य में मेरुदंड से तंत्रिका निकलती है। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर होता है? तो कशेरुकी की रज्जु में प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र होता है। ऑक्सीजन की उपस्थिति में सुक्रोज का CO2 एवं जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरण होने को क्या कहते हैं? तो वायु श्वसन कहते हैं। नेक्स्ट है, हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में CO2 की मात्रा लगभग कितनी होती है? तो चार परसेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? तो पाइरुविक अम्ल का संश्लेषण होता है। नेक्स्ट है, अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है। तो लैक्टिक अम्ल अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है। मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनीय अपशिष्ट कौन सा होता है? तो यूरिया मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनीय अपशिष्ट होता है। स्तनधारी किस इसमें यूरिया बनाते हैं? तो स्तनधारी यकृत में यूरिया बनाते हैं।
नेक्स्ट है, मानव शरीर से नाइट्रोजनी अपशिष्ट को हटाने के लिए कौन सा अंग जिम्मेदार होता है? तो गुर्दा मानव शरीर से नाइट्रोजन अपशिष्ट को हटाने के लिए जिम्मेदार होता है। मनुष्य में रुधिर छनता है तो बोमेन संपुट में छनता है। नेक्स्ट है, मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो यूरोक्रोम की मौजूदगी के कारण मूत्र का पीला रंग होता है। गुर्दे का कार्यात्मक यूनिट है तो नेफ्रॉन गुर्दे का कार्यात्मक यूनिट है। कृत्रिम गुर्दा निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो डायलिसिस के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? तो मूत्र में, मानव शरीर के मूत्र में यूरिया की अधिकतम मात्रा पाई जाती है। अपोहन या डायलिसिस का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? तो वृक्क की क्रिया को पूरा करने के लिए होता है। स्वेदन निम्न में से किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो शरीर के तापमान के विनियंत्रण करने के लिए स्वेदन महत्वपूर्ण है। गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? तो अल्ट्रासाउंड का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, भ्रूण के विकास के लिए निम्नलिखित में से किस अंग के द्वारा खाद की पूर्ति की जाती है? तो बीजांड आसन की पूर्ति की जाती है, बीजांड अंग के द्वारा खाद की पूर्ति की जाती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति टेस्ट ट्यूब बेबी की परिघटना को सही रूप से निरूपित करती है? तो जब निषेचन बाह्य होता है और विकास आंतरिक होता है। नेक्स्ट है, बच्चे का लिंग निर्धारण किससे होता है? तो गुणसूत्र से बच्चे का लिंग निर्धारण होता है। नेक्स्ट है, मनुष्य का गर्भ, मनुष्य में गर्भकाल होता है तो नौ महीने का मनुष्य में गर्भकाल होता है। स्त्रियों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? तो ट्यूबेक्टोमी स्त्रियों की नसबंदी को कहा जाता है। एमिनियोसेंटोसिस एक तरीका है जो बताता है भ्रूण के लिंग को बताता है। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली कौन सी वाहिनी विहीन है? तो आंसर हो जाएगा अंतःस्रावी ग्रंथि। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक ग्रंथि नहीं है? तो जठर एक ग्रंथि नहीं है, थायराइड, यकृत और अग्नाशय ग्रंथि है। नेक्स्ट है, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है? तो पिट्यूटरी मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। नेक्स्ट है, मानव शरीर की सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथि है? तो पिट्यूटरी मानव शरीर के सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथि है।
नेक्स्ट है, पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? तो मस्तिष्क में स्थित होती है पिट्यूटरी ग्रंथि। थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? तो टीएसएच है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित हार्मोन में से किसमें आयोडीन होता है? तो थायरोक्सिन हार्मोन में आयोडीन होता है। नेक्स्ट है, किसकी कुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडीमा होता है? तो अवटु ग्रंथि के कुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडीमा होता है। नेक्स्ट है, शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो थायराइड शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है। निम्नलिखित में से कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य कर सकती है? तो परावटु ग्रंथि। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन है? तो एस्ट्रोजन एक स्त्रीलिंग हार्मोन है। कौन सा हार्मोन लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है? तो एड्रीनलिन हार्मोन लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है? तो अधिवृक्क ग्रंथि से मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है। जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? तो एड्रीनलिन ग्रंथि से, एड्रीनल ग्रंथि से जीवन रक्षक हार्मोन स्रावित होते हैं। मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी एवं बाह्य स्रावी दोनों प्रकार की ही ग्रंथि है? तो अग्नाशय ग्रंथि दोनों प्रकार की ग्रंथि है। नेक्स्ट है, इंसुलिन है एक प्रकार का हार्मोन है इंसुलिन। नेक्स्ट है, थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ है? तो गले में थायराइड ग्रंथि का स्थान है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है? तो बीटा कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है। नेक्स्ट है, इंसुलिन किसके द्वारा उत्पादित होता है? तो पेनक्रियाज के द्वारा इंसुलिन उत्पादित होता है। नेक्स्ट है, लैंगरहैंस की दीपिकाएं जो इंसुलिन का स्राव करते हैं स्थित होते हैं? तो अग्नाशय में होते हैं। नेक्स्ट है, कंकाल की मांसपेशियां की अनुमानित संख्या कितनी है? तो 700 के समथिंग है कंकाल के मांसपेशियों की अनुमानित संख्या। नेक्स्ट है, आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश को किसके द्वारा नियंत्रित तथा नियमित किया जाता है? तो आइरिस के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है, हृदय वंचित होता है तो ऐच्छिक पेशी है, ऐच्छिक पेशी से हृदय वंचित है। नेक्स्ट है, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो चमड़ा मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है। मानव त्वचा का रंग देने वाला वर्णक है तो मेलानिन मानव त्वचा को रंग देने वाला वर्णक है। त्वचा की ऊपरी सतह क्या कहलाती है? तो एपिडर्मिस कहलाती है त्वचा की ऊपरी सतह। मानव शरीर में मौजूद सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? तो दांत की परत, जिसे इनेमल कहते हैं, मानव शरीर में मौजूद सबसे कठोर पदार्थ है। किस प्रक्रिया द्वारा श्वसन के दौरान गैसें रुधिर में प्रवेश करती हैं और फिर उसे छोड़ती हैं? तो परासरण प्रक्रिया के द्वारा गैसें रुधिर में प्रवेश करती हैं और फिर उसे छोड़ती हैं। नेक्स्ट है, मानव शरीर में अनिवार्य एमिनो अम्लों की संख्या होती है तो 20 होती है। नेक्स्ट है, मायोग्लोबिन में कौन सा धातु होता है? तो लोहा धातु होता है। एक वयस्क पुरुष के लिए सामान्य हीमोग्लोबिन मात्रा प्रति 100 ml रक्त है तो 14.5 ग्राम है। नेक्स्ट है, मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है तो 36.9 डिग्री सेंटीग्रेड या 37 डिग्री लगभग सेंटीग्रेड होता है। नेक्स्ट है, किस शारीरिक प्रक्रम में प्रोथ्रोम्बिन का संबंध है? तो रक्त जमाव में रक्त जमाव शारीरिक प्रक्रम में प्रोथ्रोम्बिन का संबंध है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा मानव गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है? तो रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण करना मानव गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है। नेक्स्ट है, थायराइड ग्रंथि थायरॉक्सिन नामक एक हार्मोन का उत्पादन करती है जो उपापचयी दर को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट है, आपातकालीन स्थिति के दौरान कौन सा हार्मोन उत्सर्जित होता है? तो एड्रीनलिन हार्मोन उत्सर्जित होता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि ऐसी है जिसका संबंध शरीर की उत्तेजना से है? तो अधिवृक्क ग्रंथि है जिसका संबंध शरीर की उत्तेजना से है। नेक्स्ट है, आदमी के कंठ के किस भाग को अप टू उदर्थ एडम्स एप्पल कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा थायराइड उपास्थि को। नेक्स्ट है, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? तो 1350 ग्राम का होता है मानव का मस्तिष्क। नेक्स्ट है, मनुष्यों में निम्नलिखित में से कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि जोड़े के रूप में नहीं पाई जाती है? तो पिट्यूटरी ग्रंथि जोड़े के रूप में नहीं पाई जाती है।
नेक्स्ट है, इसकी उपस्थिति के कारण मानव शरीर में उच्च वायुमंडलीय दाब के अंतर्गत भी बिना कुचला रहता है। तो कोशिकाओं में तरल की उपस्थिति के कारण मानव शरीर उच्च वायुमंडलीय दाब के अंतर्गत भी बिना कुचला रहता है। नेक्स्ट है, सामान्य मानव शरीर का तापक्रम होता है तो अट्ठानवे पॉइंट छः डिग्री फ़ारेनहाइट में होता है और सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। नेक्स्ट है, आंख के रेटिना की परंपरागत कैमरा के निम्नलिखित में से किस भाग से तुलना की जा सकती है? तो फिल्म से तुलना की जा सकती है। नेक्स्ट है, रक्त जमने में किस तत्व की भूमिका होती है? तो रक्त के जमने में कैल्शियम की भूमिका होती है। नेक्स्ट है, मनुष्य में सामान्य निरन्न रुधिर शर्करा स्तर प्रति सौ एम एल रुधिर होता है तो 80 से 100 मिलीग्राम होता है, 80 से 100 एम जी होता है। नेक्स्ट है, अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं की संख्या कैसी होती है? तो संख्या में बढ़ोतरी होगी, संख्या बढ़ जाएगी। नेक्स्ट है, मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर होता है तो 140 से 180 एम जी होता है। नेक्स्ट है, यदि किसी व्यक्ति की रुधिर वाहिकाओं की त्रिज्या कम हो जाए तो उसका रक्तदाब कैसा होगा? तो रक्तदाब बढ़ेगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिका बनती है? तो दीर्घ अस्थि में लसिका कोशिका बनती है। थाइमस ग्रंथि द्वारा निर्मित हार्मोन को क्या नाम है? तो थाइमोसिन है। थाइमोसिन थाइमस ग्रंथि द्वारा निर्मित हार्मोन है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में पैरों की हड्डियां हैं तो फिबुला एवं टीबिया मानव शरीर में पैरों की हड्डियां हैं। नेक्स्ट है, गर्भाशय के लिए वैकल्पिक शब्द क्या है? तो यूट्रस गर्भाशय के लिए वैकल्पिक शब्द है। हीमोग्लोबिन की अधिकतम बंधुता होती है तो कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए हीमोग्लोबिन की अधिकतम बंधुता होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि सेक्स हार्मोन का स्राव करती है? तो एड्रीनलिन ग्रंथि करती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अंग वसा का भंजन कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न करता है? तो यकृत करता है। ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? तो मस्तिष्क की गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है। पेप्सिन एंजाइम पाया जाता है तो आमाशय रस में पेप्सिन एंजाइम पाया जाता है।
मानव त्वचा का रंग बनता है तो मेलानिन से मानव त्वचा का रंग बनता है। यदि माता पिता में से एक का रुधिर वर्ग ए बी और दूसरे का ओ है तो बच्चे का संभावित रुधिर वर्ग क्या होगा? तो ए और बी होगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर में मूत्र भाव के रास्ते में आने वाले अंगों का सही अनुक्रम निम्नलिखित में से कौन सा है? तो वृक्क, मूत्रवाहिनी, उसके बाद मूत्राशय और फिर मूत्रमार्ग आता है। नेक्स्ट है, स्तनपायियों में श्वेत ग्रंथियां मूलतः संबंधित हैं तो ताप नियमन से संबंधित है। नेक्स्ट है, मानव हृदय में कक्षा की संख्या है तो मानव हृदय में चार कक्षा होते हैं। महिलाओं में कितने गर्भाशय होते हैं? तो महिलाओं में एक गर्भाशय होता है। निम्नलिखित में से कौन रक्त में ऑक्सीजन अधिग्रहण का कार्य करता है? तो हीमोग्लोबिन रक्त में ऑक्सीजन अधिग्रहण का कार्य करता है। निम्नलिखित में से कौन सा वृक्कों में रुधिर से निकाला जाने वाला अपशिष्ट पदार्थ नहीं है? तो कार्बन डाइऑक्साइड वृक्कों में रुधिर से निकाला जाने वाला अपशिष्ट पदार्थ नहीं है। नेक्स्ट है, आयोडीन युक्त हार्मोन है तो थायरोक्सिन आयोडीन युक्त हार्मोन है। अधिकांश विषाक्त पदार्थों की विषाक्तता दूर करने की प्रक्रिया शरीर के किस अंग में होती है? तो लीवर में होती है। नेक्स्ट है, शरीर में हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है? तो ऑक्सीजन का परिवहन करना शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है। जब वृक्क कार्य करना बंद कर दे तो निम्न में से कौन सा पदार्थ जमा होता है? तो रक्त में नत्र जनित अपशिष्ट पदार्थ जमा होता है। नेक्स्ट है, जब एक व्यक्ति वृद्ध हो जाता है तो सामान्यतः उसका रक्तदाब किस प्रकार का होता है? तो घटे जाता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में पुच्छ कौन सी संरचना में संलग्न होता है? तो बृहदांत्र में होता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में निम्नलिखित हार्मोनों में से कौन सा रक्त कैल्शियम और फास्फेट को विनियमित करता है? तो परावटु हार्मोन करता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में शरीर के निम्नलिखित भागों में से किस एक में शुक्राणु डिंब को निषेचित करता है? तो डिंब वाहिनी नली। नेक्स्ट है, मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र है? तो मेडुला ओब्लांगेटा है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस एक की उत्पत्ति यकृत का कार्य है? तो यूरिया की उत्पत्ति यकृत का कार्य है। नेक्स्ट है, मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? तो गैस्ट्रिन एक पाचक एंजाइम नहीं है। ट्रिप्सिन, टोइलिन और पेप्सिन ये सभी पाचक एंजाइम हैं।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक अंग श्वसन क्रिया में भाग नहीं लेता? तो बोमेन संपुट श्वसन क्रिया में भाग नहीं लेते। नेक्स्ट है, श्वसन का नियंत्रण मस्तिष्क के किस भाग से किया जाता है? तो मेडुला ओब्लांगेटा से किया जाता है। नेक्स्ट है, हमारे शरीर में मस्तिष्क का कौन सा भाग संवेगात्मक क्रियाओं को नियंत्रित करता है? तो हाइपोथैलेमस करता है। नेक्स्ट है, मस्तिष्क जिम्मेदार है तो सोचने के लिए, हृदय गति नियंत्रण के लिए और शरीर संतुलन के लिए हृदय जिम्मेदार है। तो ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी के लिए जिम्मेदार है। नेक्स्ट है, हार्मोन का उदाहरण है तो ऑक्सीटोसिन एक हार्मोन का उदाहरण है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एंटी डायूरेटिक हार्मोन है? तो वैसोप्रेसिन एक di anti anti diuretic hormone है। नेक्स्ट है, दो गैमेट के विलय से एक कोशिका संरचना का निर्माण होता है, उसे क्या कहते हैं? तो जाइगोट कहा जाता है। बेरिएट्रिक सर्जरी किसी व्यक्ति के किस अंग में परिवर्तन लाती है? तो पाचन तंत्र में परिवर्तन लाती है। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन बच्चे के जन्म के बाद दूध बनने की प्रक्रिया को उत्तेजित करता है? तो प्रोलैक्टिन हार्मोन बच्चे के जन्म के बाद दूध बनने की प्रक्रिया को उत्तेजित करता है। नेक्स्ट है, एक वयस्क मानव के पास कितनी कैनाइन दांत होते हैं? तो चार चार एक वयस्क मानव के पास कैनाइन दांत होते हैं। मस्तिष्क के उस भाग की पहचान कीजिए जो शारीरिक मुद्रा, संतुलन और साम्यावस्था को नियंत्रित करता है, तो सेरेबेलम करता है। नेक्स्ट है, स्तनपान के दौरान किस हार्मोन के कारण स्तन से दूध निकलता है? तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन के कारण स्तन से दूध निकलता है। शरीर के अंदर लोहे की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा है? तो रक्तहीनता शरीर में लोहे की कमी से होने वाला रोग है। इनमें से कौन सा विषाणु जनित रोग है? तो खसरा विषाणु जनित रोग है। नेक्स्ट है, चेचक स्मॉल पॉक्स होने का क्या कारण है? तो वेरिओला वायरस के कारण चेचक होता है। नेक्स्ट है, किस तत्व की कमी के कारण घेंघा रोग हो जाता है? तो आयोडीन की कमी के कारण घेंघा रोग हो जाता है। आयोडीन की कमी के कारण क्या होता है? तो घेंघा रोग होता है।
निम्नलिखित में से कौन एक संक्रामक रोग नहीं है? तो मधुमेह एक संक्रामक रोग नहीं है। नेक्स्ट है, काला जार का संचार किससे होता है? तो सिकता मक्खी से होता है काला जार का संचार। नेक्स्ट है, चेचक के लिए पहले टीका किसने खोजा था? तो एडवर्ड जेनर ने चेचक के लिए पहला टीका की खोज की थी। हेपेटाइटिस किसके कारण होता है? तो वायरस के कारण होता है हेपेटाइटिस। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी बीमारी सामान्यतः मच्छरों द्वारा फैलती है? तो मलेरिया सामान्यतः मच्छरों द्वारा फैलती है। ओके साथियों, यहाँ पर आपकी क्लास समाप्त होती है। क्लास पसंद आई हो तो क्लास को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you video पूरा देखने के लिए।